शैला, क्या हुआ? इतनी परेशान क्यों हो? मम्मी, मैडम ने फलों का राजा आम पर अनुच्छेद लिखकर लाने को कहा है। क्या उन्होंने नहीं बताया कि अनुच्छेद कैसे लिखते हैं? परसों बताया था, उस दिन मैं स्कूल नहीं गई थी। मैं बताती हूँ, फिर तुम अनुच्छेद लिखना।
शैला को उसकी मम्मी बता रही है कि अनुच्छेद कैसे लिखते हैं। आपको मैं बताता हूँ। अनुच्छेद में किसी एक ही विचार को लिखा जाता है। अनुच्छेद लिखने का अभ्यास करने से भाषा का ज्ञान बढ़ता है। किसी भी विषय पर हम एक दूसरे से जुड़े हुए अनुच्छेद लिखकर एक निबंध भी तैयार कर सकते हैं। अनुच्छेद की भाषा सरल और स्पष्ट होनी चाहिए। अनुच्छेद के वाक्य सरल और छोटे-छोटे होने चाहिए। किसी भी बात को दोहराना नहीं चाहिए। आओ अब अनुच्छेद लिखें। फलों का राजा आम। आम फलों का राजा कहलाता है। यह अधिकतर लोगों का प्रिय फल है। स्वादिष्ट होने के साथ-साथ इसमें और भी बहुत से गुण होते हैं। आम की अनेक किस्में होती हैं। भारतीय आमों की सभी किस्में एक साथ प्रदर्शनी में देखी जा सकती हैं। दिल्ली और लखनऊ में आमों की प्रदर्शनी लगती है।